तो बच्चों आज हम देख रहे हैं हमारी बारहवीं कक्षा का चौथा अध्याय, उसका भाग पाँच, यानी कि जन्म नियंत्रण विधियों को हम लेकर चल रहे हैं इतने टाइम से। मतलब जो हमारे वीडियोस में बात हो रही है उसमें हम जन्म नियंत्रण विधियां पढ़ रहे हैं, जिसमें नेचुरल विधि, नेचुरल मेथड, बैरियर मेथड और केमिकल मेथड हमने पढ़ लिया है। आज हम पढ़ेंगे हमारी सर्जिकल मेथड के बारे में, यानी कि जो सबसे ज़्यादा कारगर मेथड है, सबसे ज़्यादा इफेक्टिव मेथड है, वो है सर्जिकल मेथड, राइट। तो आइए स्टार्ट करते हैं। शल्य क्रियात्मक विधियां क्या है? शल्य क्रियाएं प्राय उन लोगों के लिए सुझाई जाती है जो आगे क्या नहीं चाहते, गर्भावस्था नहीं चाहते, मतलब जो आगे फ्यूचर में बेबी नहीं चाहते हैं, तथा इसे स्थायी माध्यम के रूप में, स्थायी माध्यम के रूप में क्यों? क्योंकि ये जो मेथड्स हैं, जो सर्जिकल मेथड है बच्चों, इसमें बहुत ही कम चांसेस हो जाते हैं कि after surgical method baby conceive कर लिया जाए, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो, मतलब दोनों ही क्या हो जाते हैं, अवरुद्ध हो जाते हैं फर्दर प्रेगनेंसी के लिए, फर्दर बेबी कंसीव करने के लिए, राइट। तो अतः इसे अस्थायी माध्यम के रूप में अपनाना चाहते हो। शल्य क्रिया की दखलंदाजी से युग्मक परिवहन संचार रोक दिया जाता है, फलतः गर्भाधान नहीं होता है। देखो ये मेल और फीमेल दोनों में होती है, मतलब मेल और फीमेल में दोनों में सर्जिकल मेथड होता है। क्या होता है कि हम मेल में यदि हम सर्जिकल मेथड करते हैं तो उसको हम कहते हैं वासेक्टमी, उसके अंदर हम वास डिफरेंस को काट देते हैं, राइट, जिससे कि स्पर्म आगे जाते ही नहीं है, और स्पर्म ही नहीं जाएंगे तो डेफिनेटली क्या होगा, फ्यूज़न नहीं होगा, और फ्यूज़न नहीं होगा तो कैसा होगा, बेबी नहीं होगा, राइट, मतलब हम गर्भधारण नहीं कर पाएंगे। इज दैट क्लियर? और वैसे ही यदि हम फीमेल में बात करें तो उसको बोलते हैं ट्यूबेक्टमी। ट्यूबेक्टमी में हम क्या करते हैं, फैलोपियन ट्यूब को कट कर देते हैं, जिसकी वजह से जो ओव्यूल होता है वो फ्यूज नहीं हो पाता है, बन नहीं पाता है और फर्दर गर्भधारण नहीं हो पाता है, राइट। तो बंध्यकरण, बंध्यकरण यानी कि स्टरिलिटी, इसमें पुरुषों के लिए शुक्रवाहक उच्छेदन यानी कि वासेक्टमी तथा महिलाओं के लिए अंडवाहिनी यानी कि नली का उच्छेदन ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। यानी पुरुष और महिला में जो नसबंदी की जाती है उसको वासेक्टमी और ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो फीमेल है, ठीक है, जो मेल है उसमें ये जो वास डिफरेंस है, वास डिफरेंस ये स्क्रोटम है, यहाँ पे स्पर्म का निर्माण होता है, स्पर्म यहाँ से वास, जो हमारी वास डिफरेंस होती है वहां से जाती है जाती है, लेकिन तुम यदि इस वास डिफरेंस को ही कट कर दोगे तो डेफिनेटली ये आगे जाकर के सीमेन में एंटर नहीं कर पाएगा। देखो बच्चों, जो सीमेन है उसमें केवल स्पर्म ही नहीं होते, उसमें बहुत सारे फ्लूइड होता है। 90% जो फ्लूइड होता है वो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से मिलकर के बनता है। तो सिर्फ उसमें केवल हमारे स्पर्म नहीं होते। यदि तुम वास डिफरेंस को ही कट कर दो और उसको सील, सील कर दो, यानी कि उसको बांध दो, टाई कर दो, तो डेफिनेटली वास डिफरेंस आगे जाके जुड़ेगी नहीं, आगे जाके जुड़ेगी नहीं तो स्पर्म आगे नहीं पहुंच पाएंगे। और जब सीमेन बनेगा भी और वो इजैकुलेट भी होगा फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के अंदर, तो भी क्या होगा, कोई भी फ्यूजन नहीं होगा क्योंकि स्पर्म ही नहीं है। Is that clear? इसको हम क्या कहते हैं, वासेक्टोमी। क्यों? क्योंकि वास डिफरेंस को काट करके टाई अप कर दिया जाता है और स्पर्म के प्रोडक्शन को रोक दिया जाता है। इसको हम कहते हैं क्या, पुरुष नसबंदी या मेल स्टेरिलिटी या फिर वासेक्टोमी या फिर सर्जिकल मेथड। क्लियर? फिर हम बात करें फीमेल्स में तो फैलोपियन ट्यूब में कट लगा दिया जाता है, उसको बांध दिया जाता है। क्यों? क्योंकि आपको पता है यहाँ पर, ठीक है, ओव्यूल बनेगा, जो एग जाएगा वो इसी फैलोपियन ट्यूब के द्वारा जाता है और इसी को हम काट देंगे तो डेफिनेटली क्या होगा, आगे जाकर के ना तो स्पर्म यहाँ पर आकर के फ्यूज हो पाएगा, ना ही एग यहाँ पर जाकर के आगे जाएगा। सीधी सी बात है वो अंदर ही डिसॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह की जो कंडीशन होती है उसको हम कहते हैं महिला नसबंदी, या फिर हम बोलेंगे फीमेल सर्जिकल मेथड, या फिर हम बोलेंगे इसको क्या, ट्यूबेक्टोमी। क्यों? क्योंकि हमने फैलोपियन ट्यूब को कट करके बांधा है। Is that clear? जन साधारण इन क्रियाओं को पुरुष या महिला नसबंदी के नाम से जानते हैं। शुक्रवाहक उच्छेदन में अंडकोश के शुक्रवाहक में चीरा लगाकर छोटा सा भाग काटकर निकालकर अथवा बांध दिया जाता है, बांध दिया जाता है, जबकि स्त्री के उदर में छोटा सा चीरा मारकर अथवा योनि द्वारा डिंबवाहिनी नली का छोटा सा भाग निकाल या बांध दिया जाता है। ठीक है, उसको फीमेल और मेल में क्या करती रहता है, जो हमारी फैलोपियन ट्यूब होती है और जो वासेक्टमी होती है उसको काट करके और बांध दिया जाता है। जनन स्वास्थ्य के रखरखाव हेतु गर्भ निरोधक नियमित रूप से अपेक्षित नहीं होते हैं। इन सब के बावजूद व्यक्ति को इन विधियों को इस्तेमाल करने के लिए विवश होना पड़ता है, फिर चाहे सगर्भता को रोकने या देरी करने या अंतराल रखने का कोई भी निजी कारण रहा हो। तो इसमें क्या हुआ, सर्जिकल मेथड बच्चों सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। तो अभी तक हमने जितने भी मेथड पढ़े, ठीक है, हमने जितने भी मेथड पढ़े उसमें सबसे कॉमन मेथड्स क्या हैं, कि जो फीमेल्स होती हैं वो पिल्स खाना पसंद करती हैं और जो मेल्स हैं वो कॉन्डोम यूज़ करना पसंद करते हैं। लेकिन जो सबसे इफेक्टिव मेथड है वो है सर्जिकल मेथड। ये बहुत ही कम लोग पसंद करते हैं सर्जिकल मेथड में जाने में, क्योंकि इन फ्यूचर वो कभी भी बेबी को कंसीव नहीं कर पाते या फिर वो कभी भी पेरेंट्स नहीं बन पाते, राइट। तो इनमें संदेह नहीं है कि इन विधियों के व्यापक उपयोग ने जनसा-, जनसंख्या की अनियंत्रित वृद्धि को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मतलब ये बहुत सारे जो मेथड्स हमने पढ़े ये हमारी पॉपुलेशन को कंट्रोल तो किए हैं, फिर भी इन उपायों के संभावित दुष्प्रभावों में मतली, उदरीय पीड़ा, बीच-बीच में रक्त स्राव, अनियमित आर्तव रक्त स्राव या यहाँ तक कि स्तन कैंसर जैसी बातें भी हो सकती है। मतलब ये मेथड्स तो बहुत ज़्यादा कारगर हैं, बट कुछ फिजिकल चेंजेस भी हमारे अंदर होते हैं, हार्मोन लेवल पे भी चेंजेस होते हैं, जिसकी वजह से जैसे वॉमिट आना, पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होना या हम कह सकते हैं कि ब्लीडिंग आना, तो बहुत सारे ऐसे चेंजेस होते हैं जो कि हमारे शरीर पर दुष्प्रभाव डालते हैं। यद्यपि यह बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, फिर भी इनकी पूरी तरीके से उपेक्षा नहीं की जा सकती। तो इस तरीके से हमने क्या देखा, सर्जिकल मेथड देखा और ये लास्ट मेथड था। अब हम बात करेंगे आगे जाकर के एमटीपी की, यानी कि जो मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी होता है उसके बारे में, राइट। तो आशा करती हूँ कि ये वाला जो भाग है आपको अच्छे समझ में आया होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जब तक धन्यवाद।